गुड इवनिंग, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। हाँ जी, आज दिवाली है और मुझे आना पड़ा आपके सामने। थोड़ा सा आप लोगों का टाइम इम्पोर्टेंट है तो मुझे थोड़ी सी मेहनत करना पड़ेगा। Revision questions sir, revision lectures आने वाले थे, सॉरी रिवीजन लेक्चर्स आ नहीं पाएँगे। आपको जो ओल्ड रिवीजन लेक्चर्स है उसी से मैनेज करना पड़ेगा। हालाँकि कोई अमेंडमेंट तो है नहीं है, सिर्फ फॉरेक्स का एक जो है ना ऑटोमेटिक कैंसलेशन, उसको छोड़ के कोई अमेंडमेंट नहीं है। तो जो पुराने ओल्ड रिवीजन लेक्चर्स वो डले वो देखोगे, और ये जो एडिशनल क्वेश्चन चल रहा है ना ये देखोगे। कुछ बच्चों का और कहना था कि एमटीपी में शायद एक आध क्वेश्चन नया आया हुआ है सर, तो प्लीज़ उसे करवा दीजिएगा। जी बिल्कुल सही, मैं करवा दूँगा पक्का, जल्दी ही एक दो दिनों में। आज भी लेक्चर्स हो गए। अच्छा, पर सर आपने कहा था कि रिवीजन लेक्चर्स के साथ Test Paper आएगा। चलो रिवीजन लेक्चर्स तो आपके डले हुए मानते हैं, Test Paper का क्या? गुड। तो पहला जो टेस्ट होगा वो होगा derivatives का। डेरिवेटिव के साथ interest rate risk management add करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? कर लेना चाहिए। तो पहला जो टेस्ट है वो derivative plus interest rate risk management का, उसका जो क्वेश्चन पेपर है वो इसी वीडियो में नीचे जाओगे डिस्क्रिप्शन में, उसी में अपलोड कर दिया है, उसको डाउनलोड करना है। चाहो तो प्रिंट आउट लीजिए, चाहे तो मत लीजिए, उसका सॉल्यूशन आपको नहीं मिलेगा, मैंने सब चेंजेस किया है। It means अगर आप आईसीएआई के मटेरियल से मिलाने की कोशिश करोगे तो नहीं मिलेगा आपका। कौन क्वेश्चन सब नए हैं, सॉरी पर मजबूर, एक आध क्वेश्चन अगर आपको मिल जाए तो मिल जाए, पर क्वेश्चन मैं बाहर का ही डालने वाला था, बाहर का ही डाला। आ, सर हम पेपर सॉल्व तो कर लेंगे, पर हमें पता कैसे लगेगा कि हम कितने गहरे पानी में हैं? अब मैं ये कहूँ कि यार ठीक है मुझे सेंड कर देना, मैं चेक करके, तो चेक करने का एक्चुअली सीरियसली मेरे पास टाइम नहीं है। पर इसका जो इस पे जो डिस्कशन होगा वो नेक्स्ट लेक्चर में, मतलब कल तो नहीं हो पाएगा यार, कल जो लेक्चर डालेंगे उसमें तो नहीं, पर आज दिवाली है, एक दो दिन बाद मैं उस पर डिस्कशन करूँगा, उसके सॉल्यूशन पे, उसका सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करवा दूँगा। ठीक है जी। तो टेस्ट दोगे अभी दोगे या डेरिवेटिव खत्म होने के बाद दोगे, पर टेस्ट देना ही है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है सर, तो सर स्टार्ट करें आज की क्लास। यस, आज की क्लास में क्या डिस्कशन होने वाला, सॉरी दिवाली के दिन मैं आपको परेशान कर रहा हूँ, पर कुछ कर कह ही नहीं सकता आज ही। और सुनो, आज ये तो वीडियो डलेगा ही मर्जर का, इसी के बाद आज ही के दिन मैं रिस्क मैनेजमेंट का भी वीडियो अभी रिकॉर्ड करूँगा शाम को, और फिर मैं रिस्क मैनेजमेंट भी अपलोड करूँगा। ठीक है, दो चैप्टर आज हो जाएगा, दो चैप्टर कल हो जाएगा, खत्म ही हो जाएगा यार। तो आज क्या है, आज जो डिस्कशन होने वाला है वो डिस्कशन होने वाला है मर्जर एंड एक्विजिशन पर।
ठीक है, मर्जर एंड एक्विजिशन में टोटल मिलाकर मैंने पाँच क्वेश्चंस ऐसे निकाले हैं जो आपको परेशान कर सकते हैं। बाकी मर्जर एंड एक्विजिशन में कुछ है ही नहीं करने के लिए, इसमें भी नहीं है, सीरियसली बता रहा हूँ। और सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन का क्या हुआ? सिक्योरिटी वैल्यूएशन दो सबसे लास्ट में आएगा, थोड़ा सा रुके, उस पर थोड़ी सी काम बाकी है एक्चुअल में, ठीक है जी। तो ये रहा पहला क्वेश्चन, कहाँ गया भाई ये मर्जर एंड एक्विजिशन का कब आया था सर? ये तो नवंबर 2018 में आया है ना, बारह, ओहो, बारह नंबर का क्वेश्चन आया है, ओल्ड सिलेबस की बात है। तो सर इसमें क्या कहा, आप तो बोल रहे थे यार 2018 के बाद के क्वेश्चन, बेटे इसमें ना मेरे एक्चुअल में ना बच्चों का डाउट्स आ रहा था कि सर ये मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो हमको समझ में नहीं आ रहा, प्लीज समझा दीजिए। अब समझाना है तो चलो स्टार्ट करते हैं, समझाना तो पड़ेगा ही जब आपने कहा है तो पक्का। तो एक बार रीड तो करें फिर समझेंगे क्या है कॉन्सेप्ट्स। लिखा है C Limited and D Limited are contemplating a merger deal in which C Limited acquire D Limited. C Limited खरीदने वाली purchasing company, D Limited target company बोल दो, या फिर हम अपने शब्दों में वेंडर कंपनी, ठीक है। This is target company D Limited. क्या क्या दिया हुआ है? टोटल अर्निंग्स दे रखा है, मिलियंस में दे रखा है, ठीक है भाई। नंबर ऑफ शेयर्स भी ये भी मिलियंस में दे रखा, तो भाई ईपीएस निकाल लेंगे सर जी हम लोग। पटाखों की आवाज आएगी तो आप चिंता ना करना, ठीक है, थोड़ा तो मैनेज करना पड़ेगा यार। तो टोटल अर्निंग्स दिया हुआ है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, तो क्या ईपीएस निकाल सकते हैं? यस, उन्होंने कहा आप मत निकालो, हम ईपीएस निकाल के बताते हैं। टी लिमिटेड का अर्निंग पे पर शेयर चार रुपये अस्सी पैसे, डी लिमिटेड का है two point one four three. Price earning ratio दिया है तो प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई कर दो, फोर पॉइंट एट इंटू एट, तो सर जी ये कितना आ गया भाई, थर्टी एट पॉइंट फोर से करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। Two point one four, two point one four three into seven, पंद्रह रुपये, ठीक है। चले आगे। ऐसे के दो क्वेश्चन डले हुए हैं, मैं एक ही करवाऊंगा, एक मैं आपको होमवर्क दे दूंगा, शायद क्वेश्चन नंबर फोर होगा वो, अभी आगे चलेंगे तब समझ में आएगा। तो यहाँ सर और कुछ लिखना, कुछ लिखने की जरूरत नहीं, सब कुछ उन्होंने निकाल कर दे दिया। क्या मांग रहा है अब सुनो ध्यान से समझना। सी लिमिटेड डी लिमिटेड को एक्वायर करने वाला है, सी लिमिटेड देने वाला है तो वो कहेगा मैं मैक्सिमम कितना दे सकता हूँ, दैट्स इट, इससे ज्यादा मैं नहीं दूंगा। सी लिमिटेड कहेगा मैं मैक्सिमम इतने ही शेयर दे सकता हूं भाई, उससे ज्यादा नहीं दूंगा।
और डी लिमिटेड क्या कहेगा, मुझे मिनिमम इतने चाहिए, इससे कम में तो चलेगा ही नहीं। बात समझने की कोशिश करो यार, एक देने वाला है, देने वाला तो उसकी एक लिमिट है, इससे ज्यादा नहीं। एक लेने वाला तो उसकी भी एक लिमिट होगा, इससे कम नहीं। तो हमेशा ऐसा होगा कि मैक्सिमम, मैक्सिमम इससे ज्यादा नहीं दूँगा, तो मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो किसके लिए रहेगा, सी लिमिटेड। और डी लिमिटेड इससे कम नहीं लूँगा, तो मिनिमम एक्सचेंज रेशियो हमेशा किसके लिए रहेगा, डी लिमिटेड के लिए। बात समझ आ रही है ना आपको, सिंपल सी बात है। खैर हमने तो पढ़ा नहीं, एक बार पढ़ ले। What is the maximum exchange ratio acceptable to the shareholder of C Limited? C Limited के शेयर होल्डर तैयार हो जाएगी। सी लिमिटेड के शेयर होल्डर एक बात बोलेंगे, इससे ज्यादा मत देना। किससे ज्यादा? और प्राइस अर्निंग रेशियो कंबाइंड कितना होगा, 7। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में। अ, अगर आप टेबल वेबल में जाओगे तो परेशान हो जाओगे। अलग अलग टीचर इसको अलग अलग नाम से पुकारते इस कॉन्सेप्ट को। मुझे कोई नाम वाम में कोई मतलब नहीं है, मुझे फॉर्मूले में भी कोई मतलब नहीं है, मैं कॉन्सेप्ट से डिस्कस करूँगा, दैट्स इट। अब सुनना, सुनो, अब बस एक मैं जो बोलने जा रहा हूँ वो सुनना, बात खत्म है। सी लिमिटेड के शेयर होल्डर कहेंगे कि साहब सुनो, कंपनी सी लिमिटेड आप दो, सामने वाली कंपनी को प्लीज खरीद लीजिए, लेकिन एक बात बोल रहा है। बोले बोलो। बोले जब मर्जर कर लोगे और उसके बाद जब शेयर का प्राइस होगा तो बोले शेयर के प्राइस में प्लीज हमारा अभी 38.4 है तो मर्जर के बाद भी प्लीज 38.4 ही रखना, हमको लॉस मत करवाओ सर, हमको और कुछ नहीं चाहिए, हमारा अब दो जितना देना है दो, दिक्कत नहीं है, लेकिन पोस्ट मर्जर एमपीएस हमारा 38.4 ही होना चाहिए। इतने शेयर्स दीजिए कि मर्जर के बाद भी जो एमपीएस है, जो मर्जर से पहले था वो मर्जर के बाद भी होना चाहिए। सर शुद्ध हिंदी में बताओ कि हमें पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालना, पोस्ट मर्जर ईपीएस क्या निकालना आता है? कैसी बात कर रहे सर, पूरा मर्जर में पोस्ट मर्जर ईपीएस ही तो निकाल रहा है, तो क्या पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालना आता है? हाँ सर हाँ, वो भी आता है। तो हो गया ना यार काम। पोस्ट मर्जर एमपीएस 38.4 से कम नहीं होना चाहिए, ऐसा share exchange ratio. Post merger MPS निकालना आता है, मैं फटाफट से यहाँ कर दूँ क्या? यस। वैसे इसके लिए ना ये रिवीजन लेक्चर में नहीं डालना चाहिए था, इसके लिए एक अलग से मुझे क्लास लेना चाहिए था। दिस इज पहले पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालते हैं, 96 और 30 combine earning sir, 96 plus 30 divided by number of shares, total number of shares. Sir 20 lakh 20 million तो हमारे हुए, और सामने वाली कंपनी के 14 मिलियन, लेकिन 14 के बदले में कितना दोगे? शेयर एक्सचेंज रेशियो से मल्टीप्लाई करोगे ना, उसी को तो एक्स मान लेते हैं, दिक्कत क्या है? बात समझ में आ रही है ना? अगर हम आधे शेयर देते, दो के बदले में एक, तो यहाँ मल्टीप्लाई किससे होता? पॉइंट फाइव से, fourteen to point five, number of shares to be issued. देखो ये हमारे ऑलरेडी नंबर ऑफ शेयर्स है, और यहाँ क्या लिखना है हमें, दूसरी वाली कंपनी को हमने कितने शेयर्स इश्यू किए, तो उसकी, उस कंपनी के जितने शेयर्स है उसको हम शेयर एक्सचेंज रेशियो से मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके ठीक है सर, इनटू ये क्या निकलेगा, पोस्ट मर्जर, पोस्ट मर्जर बोल के बताओ ईपीएस, और इसको प्राइस अर्निंग रेशियो कितना हो जाएगा सेवन, और फाइनली भाई हमारा 38.4 से कम नहीं होना चाहिए। कोई है जो इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकता है? अगर इस इक्वेशन को सॉल्व करता है तो हो गया खेल खत्म। अच्छा कॉन्सेप्ट मैंने समझाया कि इतने शेयर इश्यू कीजिए कि सी लिमिटेड के शेयर होल्डर ये बोल रहे हैं प्लीज सी लिमिटेड 38.4 से कम नहीं होना चाहिए पोस्ट मर्जर एमपीएस, सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा 96 plus 30 into seven eight eight two, thirty eight point four into twenty seven sixty eight, fourteen into thirty eight point four five thirty seven point six zero x. तो ये माइनस एक्स की वैल्यू निकल सकता है, eight eight two minus seven six eight, तो one one four divided by five thirty seven point six zero, तो आंसर आ गया sir zero point two one two is to one, that's it, खत्म। पहला पॉइंट हो गया। किधर गया? यही काम जो मैंने फॉर्मूले में निपटा कर निपटा दिया, इन्होंने टेबल में बनाया, अल्टीमेटली आंसर वही निकला point two one two is to one, और ये कितना है point two one two is to one, that's it. ठीक है सर, ऐसा प्रेजेंटेशन चल सकता कि मेरे ख्याल से चल सकता है, और सर हम आपका ख्याल ना रखें तो, तो भाई ऐसे कर लो, अल्टीमेटली वही हो रहा है। जो आप, आप इस टेबल को रीड करोगे ना, इस टेबल को, तो अब बात समझ में आ जाएगी, और बिना समझाए रीड कर रहे थे तो थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था। ठीक है सर, ये तो पॉइंट नंबर वन में कोई नहीं। सर रफ करोगे? हाँ, यही तो मुझे समझाना पड़ेगा ना यार। ठीक है सर, ठीक है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर वन हो गया टू के। अब बात हो गई डी लिमिटेड के एंगल से।
What is the minimum exchange ratio? बोले हमें कम से कम कितना चाहिए? कौन बोल रहा है? डी लिमिटेड के शेयर होल्डर। तो वो भी वही बात बोलेंगे ना, जो बात इन्होंने बोला है तो डी लिमिटेड के शेयर होल्डर भी थोड़ी नहीं चुकेंगे। भाई हमें चाहिए, हमें हम मर्ज होने को तैयार है, लेकिन इतने शेयर्स दीजिए कि हमारे शेयर का प्राइस पंद्रह रुपए है ना, पंद्रह रुपए से एक पैसा कम नहीं होना चाहिए। मर्जर के बाद खत्म। मर्जर के बाद वो निकालो पोस्ट मर्जर एमपीएस जो कि पंद्रह रुपया आना चाहिए। वो कैसे होगा? 96 plus 30 divided by 20 plus 14 x into price earning ratio कितना हो जाएगा बोल रहा नाइन। एक बात याद रखना, बस यहाँ खेल है, ध्यान से समझना। This is post merger MPS, पर पोस्ट मर्जर एमपीएस नहीं चाहिए, पोस्ट मर्जर इक्विवेलेंट एमपीएस चाहिए। याद करो इक्विवेलेंट। हाँ सर, जब हम कंपैरिजन करते थे ना, MPS before merger, MPS after merger, याद करो। हाँ, तो पहले वाले में तो ठीक ठीक चलता था, पर दूसरे वाले में हम जब कंपैरिजन करते थे तो हम इक्विवेलेंट एमपीएस निकालते थे। इसका मतलब यहाँ जो एमपीएस आएगा उसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे? शेयर एक्सचेंज रेशियो। इक्विवेलेंट निकालना ना, जिन्होंने किया होगा तो उनको याद होगा, जिन्होंने नहीं किया होगा सर तो प्लीज कर लीजिएगा। इज इक्वल टू कितना आना चाहिए? पंद्रह। कोई है जो इसको सॉल्व कर सकता है? सर सब, हम सब लोग मैथ्स में एक्सपर्ट हैं। 96 प्लस थर्टी इंटू नाइन, तो one one three four x is equal to fifteen into twenty three hundred होता शायद, plus fifteen into fourteen two one zero x. तो एक्स की वैल्यू ये ओहो, ये माइनस होगा इस बार तो, मतलब वन वन थ्री फोर माइनस दो सौ दस, nine twenty four x, तो x is equal to three hundred divided by nine two four. तो आंसर आ गया point three two five is to one, पक्का। वन वन बीस इंटू पंद्रह थ्री हंड्रेड, ठीक। One one three four minus three hundred नहीं minus two one zero divided by three hundred, नहीं three hundred divided by nine two four, उतना ही तो है यार, पता नहीं भाई। हाँ, point three two five is to one. वाह, ठीक है, आ, इसमें मुझे समझाने में टाइम लगता है, अभी मैं टाइम लगा नहीं सकता, पर मुझे पूरी उम्मीद है कि शायद आपको समझ में आ गया होगा। पर ऐसा कि कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो मेरी तरह हो गए, जिनको ऐसा पाँच दस मिनट में समझ आने वाला नहीं है, तो वो कमेंट्स में लिखेंगे कि ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन डिटेल में चाहिए, अच्छे से समझा कर, तो फिर मैं वैसे करूँगा कि इस क्वेश्चन को मैं डिटेल में समझाऊँगा। ठीक है, इसके बहुत सारे नाम भी है इस कॉन्सेप्ट के, वो नाम के साथ समझाऊँगा। अभी नाम में कुछ नहीं रखा, बोला मिनिमम एक्सचेंज रेशियो निकाल लिया, मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो निकाल लिया। ठीक है जी, चले आगे। यस, तो अगले क्वेश्चन पे चल रहे हैं और क्वेश्चन नंबर टू किधर गया, यह है क्वेश्चन नंबर टू। थोड़ा अजीब सा क्वेश्चन आया था और ये आया कब है सब, ये एग्जाम है मई 2019 और ये ओल्ड सिलेबस में क्वेश्चन आया था। और सुनो जी, आठ नंबर का क्वेश्चन था, आठ नंबर का। करे डिस्कस। पहला वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, पहला वाला कॉन्सेप्ट ही है एक्चुअल में। ये क्वेश्चन कभी कभार ये ना आ गया कर लो, ऐसा है कि मतलब सर, मतलब सीधी सी बात है कि ये बिना किए होने वाला नहीं, एक बार किया होना चाहिए तभी होगा। लिखा R limited and S limited operating in same industry are not experiencing any rapid growth but providing a steady stream of earning. ठीक है भाई, ग्रोथ नहीं है बोल रहा है। आर लिमिटेड जो है वो इंटरेस्टेड है कि हम खरीद लेंगे एस लिमिटेड को क्योंकि हमारे पास प्लांट कैपेसिटी बहुत है उन लोगों के पास। ठीक है, खरीद लो। और सामने वाला जो एस लिमिटेड है ना, उसके शेयर का प्राइस चल रहा है अभी तीन रुपये बीस पैसे। तो एक बात फाइनल है कि हम तीन रुपये बीस पैसे से कम तो एस लिमिटेड लेने को ही तैयार नहीं हो जाएगा। अगर मैं कहूँ तीन रुपया बीस पैसे, दिस इज मार्केट प्राइस. वैसे भी एस लिमिटेड के शेयर होल्डर मार्केट में शेयर बेचेंगे ना तो तीन रुपया बीस पैसे का बिकेगा, बिकेगा। ठीक है, अब बैलेंस शीट की बात करो तो बैलेंस शीट में ये जो, ये जो प्राइस है ना वो किस पर डिपेंड करता है, डिमांड एंड सप्लाई। ठीक है, demand and supply. Balance sheet दिया है, एसेट्स दिया है और साथ में लायबिलिटीज दिया है, शेयर कैपिटल वगैरह दिया। और साहब आर लिमिटेड, ये बैलेंस शीट किसकी है, बैलेंस शीट है एस लिमिटेड की बैलेंस शीट है, एस लिमिटेड। मतलब सर हो सकता है बैलेंस शीट दिया है ना, तो हो सकता है कि एस लिमिटेड के शेयर की वैल्यू निकालने के लिए बोलेगा, हंड्रेड परसेंट बोलेगा, तभी तो बैलेंस शीट दिया है, और बैलेंस शीट सिर्फ एस लिमिटेड की दिया है। ठीक है सर, आगे चलते हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया हुआ है, ठीक है, profit after tax R limited का, एस लिमिटेड का, अगर दोनों मर्ज होते हैं तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इतना होगा। क्या ये सिनर्जी है इसमें, देख ले कि एक बार, eighty six lakh fifty thousand Forty nine lakh seventy two thousand. वाह, कंबाइंड एंटिटी में और ना अर्निंग कम हो गई, ठीक है। बोले कैश फ्लो, कैश फ्लो मतलब profit after tax past year का बताएगा, residual net cash flow per year बोले हर साल आएगा फ्यूचर का। इसमें नब्बे लाख दस हजार, इसमें फोर, और अगर मर्ज करोगे तो इतना आएगा। और required return on equity, this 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 मतलब डिस्काउंटिंग करने के लिए के ई बोल सकते हो आप, के ई बोल लिख दूँ क्या, के ई, के you are required to compute the following minimum price per share of S. Sir ये तो वही वाला कॉन्सेप्ट है, मिनिमम और मैक्सिमम वाला। नहीं भाई, अब मिनिमम की बात करो, minimum price per share of S limited except from R limited. R limited से minimum price per share of S limited, exchange ratio नहीं मांगा है। पिछले क्वेश्चन में क्या मांगा था, पिछला क्वेश्चन जब हम कर रहे थे तो वो बोल रहा था exchange ratio, maximum exchange ratio और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो। इस बार उसने एक्सचेंज रेशियो नहीं मांगा, उसने मांगा क्या है सर, उसने ये मांगा है minimum price per share of S limited. S limited की एस लिमिटेड है ना, तो एस लिमिटेड बोल रहा है कि यार मेरी, मेरी कंपनी के शेयर का जो मिनिमम प्राइस है, मेरा मिनिमम प्राइस क्या होगा, तीन रुपया बीस पैसे, वो तो डिमांड एंड सप्लाई के कारण है, तो मिनिमम प्राइस हमको निकालना पड़ेगा। अल्टीमेटली हमें प्राइस निकालना पड़ेगा कौन सी कंपनी का, हमें निकालना पड़ेगा एस लिमिटेड का। आर लिमिटेड मिनिमम कितना देने को तैयार है, या फिर एस लिमिटेड के शेयर होल्डर मिनिमम कितना प्राइस, एक शेयर का कितना प्राइस मिलेगा उनको minimum, that's it. S limited के शेयर, शेयर बेचना चाहते हैं, बेचना पब्लिक में बेचोगे तो तीन रुपया बीस पैसे ऐसे ही मिलना है। अगर आर लिमिटेड भी तीन रुपये बीस पैसे दे रहा है तो बेवकूफी वाली बात है, हम बेचेंगे नहीं आर लिमिटेड को, हम पब्लिक में बेच देंगे। हमें तीन रुपए से बीस पैसे से ज्यादा चाहिए, तो सर मिनिमम तीन रुपये बीस पैसे हो गए। अभी रुको तो सही, और प्राइस निकाला जा सकता है कि एस लिमिटेड के शेयर का। सर प्राइस कैसे निकाले, प्राइस ऐसे निकाल सकते हैं कि सर जैसे एक होता है intrinsic value, net asset value, याद है? हाँ सर। तो हम एसेट्स कर लें, माइनस क्या कर दें, माइनस सर हम लायबिलिटी कर लें, एसेट्स माइनस लाए तो बुक, या फिर इन दोनों को जोड़ ले, बात एक ही है। तो sir net asset value per share निकल जाएगा, जिसको आप बुक वैल्यू पर शेयर भी बोल सकते हैं। यस, तो एक तो ये हो गया बुक वैल्यू पर शेयर। दूसरा क्या निकल सकता है, एस लिमिटेड कितना कमाएगा, fifty four eight seven thousand कमाएगा ही कमाएगा, और उसको डिस्काउंटिंग किससे करेंगे, thirteen point zero five percent, तो वैल्यू आ जाएगी कंपनी की। फ्यूचर के कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा हूं, कंपनी का वैल्यू आए divided by number of shares करेंगे तो वैल्यू आ जाएगा। एक बार उन्होंने यही किया, मैंने कहा ना बिना देखे इस क्वेश्चन को नहीं कर सकते आप।
तो क्या किया इन्होंने? इन्होंने सबसे पहले किसके हिसाब से किया? इन्होंने रेसिडुअल कैश फ्लो को लिया। उन्होंने कहा एस लिमिटेड ये कमाएगी 54 और उसको डिस्काउंटिंग होगा 13.05 परसेंट से, तो ये वैल्यू आ गया, ये कहीं ये वैल्यू आया, वैल्यू वैल्यू किसका निकला? ये एस लिमिटेड का वैल्यू निकला। डिवाइड किससे कर दिया? नंबर ऑफ शेयर से, तो ये एस लिमिटेड के शेयर का वैल्यू आया पांच रुपया छब्बीस पैसे एक शेयर का। फ्यूचर के कैश फ्लो को देखते हुए इंट्रिंसिक वैल्यू बोल सकता हूं कितना आ गया? पांच रुपए छब्बीस पैसे। बुक वैल्यू पर शेयर निकाला उन्होंने। बुक वैल्यू पर शेयर कैसे निकला होगा? सिंपल सी बात, इन दोनों को ऐड कर दिया होगा, रिजर्व एंड सरप्लस और शेयर कैपिटल डिवाइडेड बाय अस्सी लाख, तो बुक वैल्यू पर शेयर आया पांच रुपए। इंट्रिंसिक वैल्यू कितना आया? पांच रुपए छब्बीस पैसे। बुक वैल्यू पर शेयर कितना आया? पांच रुपए। Therefore minimum price per share of S Limited should accept from, ये बात मुझे हजम नहीं हुई। मिनिमम प्राइस पर शेयर को उन्होंने पांच रुपए माना, क्यों माना भाई, क्यों पांच रुपए? कम से कम, कम से कम कितना लेंगे? कम से कम मेरे हिसाब से तो अगर मैं अकेला ही काम करता तो मुझे मेरे एक शेयर की वैल्यू है पांच रुपया छब्बीस, पांच रुपया छब्बीस पैसे से कम लेने का मतलब ही नहीं बनता था। डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से तीन रुपए, अगर मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ कि यार तीन रुपए से कम नहीं, तीन रुपए से तो कम है ही नहीं, पर एक बात बता रहा हूँ ना, एस लिमिटेड की तीन वैल्यू निकली है। अब सुनना, एक तो मार्केट प्राइस है कितना, तीन रुपए, तीन रुपए ही था क्या, तीन रुपए बीस पैसे सॉरी। दूसरा पांच रुपया छब्बीस पैसा निकला, तीसरा निकला पांच। मैंने कहा मेरे शेयर की वैल्यू अलग अलग तरीके से, डिमांड एंड सप्लाई के तीन रुपया बीस पैसा, बुक वैल्यू पर शेयर भी दिया और ये भी दिया इंटरेस्ट वैल्यू। तो अब मुझसे सामने वाली कंपनी आती है, बोलती मिनिमम कितना चाहिए, तो मैं तो ये कहूँगा ना आप देख लो, बाकी अगर मैं आपके साथ मर्ज नहीं भी होता ना तो मेरे शेयर का प्राइस पाँच रुपये छब्बीस पैसे, उससे कम तो मुझको चाहिए नहीं किसी भी हालत में। पर यहाँ इन्होंने कहा मिनिमम प्राइस कितना, पाँच रुपये। ये बात मुझे समझ में नहीं आई और ऐसा कहीं क्वेश्चन, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं है। ये सजेस्टेड का आंसर है तो आप फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो बस यहाँ थोड़ा सा दिक्कत है। ओके सर, दूसरा क्या कॉन्सेप्ट था, मैक्सिमम प्राइस। ये सही किया, मैक्सिमम प्राइस किसका, आर लिमिटेड का भाई साहब। तो चलो आर लिमिटेड देखते हैं। आर लिमिटेड अगर आप मर्ज नहीं होते तो आपकी वेल्थ कितनी है, आपकी कंपनी की वैल्यू कितनी है, तो वो सीधा हो जाएगी। ये सही है ये वाला पॉइंट, नब्बे लाख दस हजार divided by thirteen point seven five percent.
तो ये आ गया सिक्स, अगर आप मर्ज नहीं होते तो six five five two seven two seven three ले लेते हैं। और अगर आप मर्ज हो जाते हो साहब तो इतना कमाओगे डिवाइड, तो 185 लाख डिवाइडेड बाय 12.5 पर, तो आप कमाओगे one four eight zero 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 zero. अगर आप एस लिमिटेड को मर्ज करते तो इतना, और अकेले अकेले कर रहे तो इतना, तो आप एस लिमिटेड की वजह से एक्स्ट्रा कमा रहे हो, जो एक्स्ट्रा कमा रहे हो उतना आप पैसा देने को तैयार हो। ये बात कॉन्सेप्चुअल है, ये बात मुझे हजम भी होती है। तो वही उन्होंने किया है। इन्होंने कहा अगर हम मैक्सिमम प्राइस निकाल रहे हैं, value of R limited, value of R limited ये फोर मिसप्रिंट है, तो वैल्यू ऑफ आर लिमिटेड आया six five five two seven two seven three. अगर हम मर्ज नहीं करते तो, अगर हम मर्ज कर लेते हैं तो वैल्यू आया इतना, ठीक, फोर इस, इसमें से माइनस कर दीजिए ये, तो वन फोर एट जीरो दो जीरो दो zero minus six five five two seven two seven three, तो साहब ये आ गया eight two four seven, eight two four seven two seven two seven divided by, इतना हम दे सकते हैं सामने वाली कंपनी को, और divided by number of shares कितने, 80 लाख, तो आंसर इतना जाएगा 10.31। ये उन्होंने घुमा फिरा कर किया, कोई मतलब नहीं, सीधा दिख रहा आपको, इतना मिलाकर वो अलग से, तो एक्स्ट्रा ये जो कमाई हो रही है वो तो एस लिमिटेड की वजह से हो रही है ना, डिवाइडेड बाय उसके नंबर ऑफ शेयर्स, तो ये आ गया भाई मैक्सिमम ही हम इतना दे सकते, इससे ज्यादा नहीं दे सकते। आपकी कंपनी से हम जितना कमा रहे हैं हम उतना ही तो देंगे, और क्या ज्यादा लोगे हमसे। ठीक है सर, तो बात समझ में आ गई हमारे। ये वाली बात थोड़ा सा मुझे पसंद नहीं आई, पर ठीक है, मेरी पसंद से क्या होता है। मिनिमम फ्लोर वैल्यू, फ्लोर मतलब उससे कम तो जा ही नहीं सकता, बात ही नहीं होती, तो वो तीन रुपया बीस पैसे, तीन रुपया बीस पैसे तो उससे तो कम हो ही नहीं सकता। क्या कोई रोल डिसीजन मेकिंग में कोई रोल वोल यहाँ तो है, यहाँ तो सिर्फ हमारा जो मिनिमम है वो पाँच रुपये, कोई रोल प्ले कर रहा, कोई रोल प्ले नहीं कर रहा। मेरे ख्याल से मिनिमम प्राइस ये होना चाहिए था पाँच रुपये छब्बीस पैसे, मेरे ख्याल से, मैं फिर से बोल रहा हूँ सर, एग्जाम में कैसे करना, आ गया तो वैसे आएगा नहीं, पर आ गया तो ये पाँच रुपये लिखना पड़ेगा, और मैक्सिमम तो तीन रुपये का कोई यूज ही नहीं, यूजलेस। तो ये बात यहाँ लिखा पॉइंट नंबर थ्री में, ठीक है जी। <coughs> क्वेश्चन अच्छा नहीं था ये वाला, ठीक है, कभी कभार आ गया तो आ गया। चले जी अगले क्वेश्चन में। यस, क्वेश्चन नंबर थ्री एग्जाम में आया हुआ है, क्वेश्चन नया कुछ नहीं है देखा जाए तो। It means point number five तक तो आप खुद ही कर लोगे, ओल्ड सिलेबस में आया था आठ नंबर का जनवरी 2021 में, ठीक है। जो प्रॉब्लम जाएगी वो पॉइंट, पॉइंट नंबर सिक्स में जाएगी, पर उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होना।
पढ़े? हाँ बोलो। हाँ चलो जी, नया क्वेश्चन नहीं है, ओल्ड क्वेश्चन है, इसको मैं नहीं भी करवाता तो भी आपसे होना ही होना है। लिखा B limited wants to acquire S limited. चलो भाई इसको एक्वायर करना, रेशियो दे रखा है टू इस टू थ्री और समझा है two share for every three share, मतलब टू बाई थ्री, ठीक है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा, पैट दिया है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, ईपीएस दिया है, ईपीएस को प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई कर किया तो और ईपीएस निकाला ही होगा इक्कीस लाख डिवाइडेड बाई छह लाख, ठीक है सही है। Number of shares of equity share to be issued by B limited, ये बच्चों वाला पॉइंट हो गया, पॉइंट नंबर वन में कुछ रखा ही नहीं है। नंबर ऑफ शेयर्स आ गए एक लाख अस्सी हजार इंटू टू बाई थ्री, तो एक लाख बीस हजार share. EPS of B limited after, after merger EPS, post merger EPS, post merger इक्कीस और चार कितना हो गया, पच्चीस लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय छः और एक सात लाख बीस हजार, थ्री पॉइंट फाइव फोर आ रहा है यार मेरे हिसाब से तो। हाँ सही है, ये भी हो गया, ये भी हो गया, कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में। पॉइंट नंबर टू में भी कुछ नहीं। इक्विवेलेंट ईपीएस, इक्विवेलेंट ईपीएस मतलब शेयर एक्सचेंज रेशियो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और गेन और लॉस तो ये तो समझाने की जरूरत ही नहीं है यार। ये 3.5 पोस्ट मर्जर 3.4 आया था टू बाई थ्री तो 2.3 और ईपीएस बिफोर मर्जर था ये, तो लॉस हो रहा 0.14 का। नया मार्केट प्राइस बोला है तो जो आया होगा उसको एमपीएस से मल्टी, प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया न्यू मार्केट प्राइस, ऐसा ये 35.40। और market value of merge firm, तो दोनों के शेयर्स ऐड कर दिया और उसको एमपीएस से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया। It means point number five तक तो मैं हूं ही नहीं आपके साथ, और होना भी नहीं चाहिए। पॉइंट नंबर फाइव तक आपसे बनना ही बनना चाहिए, क्योंकि मर्जर के सारे क्वेश्चन पॉइंट नंबर फाइव जैसे। समस्या हो सकती है, ऐसा नहीं, मैंने ये नहीं बोल रहा कि होगी नहीं, समस्या हो सकती है पॉइंट नंबर सिक्स में, पर एक बार पढ़ना पड़ेगा। Point number six, after the announcement of merger, merger का अनाउंसमेंट हुआ, price of share of S limited, जो शेयर का प्राइस था वो बढ़ गया कितने परसेंट से, दस परसेंट से बढ़ गया। एस लिमिटेड के शेयर का प्राइस सत्रह रुपया पचास पैसे, भाई सामने वाली कंपनी में, जिस कंपनी का मैं मान लो एस लिमिटेड का शेयर होल्डर हूं, जो शेयर का प्राइस सत्रह रुपये पचास पैसे था, जैसे ही मर्जर का अनाउंसमेंट हो गया बढ़ गया कितने परसेंट से, दस परसेंट से, तो सत्रह पॉइंट फाइव प्लस टेन परसेंट, तो यार ये हो गया उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे शेयर का प्राइस हो गया, उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे। भेज दूं, कहाँ मर्जर के चक्कर में पड़ रहे हो यार।
ठीक है, मिस्टर एक्स जो कि इन्वेस्टर है, उसके पास तो साहब दस हजार शेयर्स थे and having is having another investment opportunity जिसमें आपको यील्ड होगी फोर्टीन परसेंट। बताओ, जो मिस्टर एक्स है उसके मन में लालच तो आएगा यार, बोलता है यार एस लिमिटेड में मैं शेयर होल्डर हूँ, किस्मत इतनी अच्छी जो आज शेयर सत्रह रुपये पचास पैसे का है वो आज की आज में मर्जर के अनाउंसमेंट की वजह से उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे हो गया। तो बेचो ना, और बेचोगे तो यार ऐसा नहीं है कि मैं घर में रखूँगा वो पैसा, बोले है और इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमें फोर्टीन परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, फोर्टीन परसेंट रिटर्न मिलेगा। अब सवाल ये है क्या उन्हें बेच देना शेयर, बेच देना चाहिए या फिर रहना चाहिए, मर्जर हो जाने दो और ले लो शेयर, क्या करें, सवाल बस इतना सा। तो अब ये दिक्कत है कि हम कितना कमाते, क्या पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाला था? हाँ 3.54 था शायद, हाँ 3.54, किधर गया 3.54। अब मैं सोच रहा हूँ अगर मैं रहने देता हूँ तो 3.54 मर्जर के बाद ईपीएस आएगा, पर उसका मुझे टू थर्ड ही मिलेगा। हाँ बोलो इक्विवेलेंट, तो 3.54 टू बाय थ्री, तो सर मैं तो दो रुपये छत्तीस पैसा ही कमाऊँगा, बिल्कुल सही। तो सर मैं जो कमाऊँगा वो दो रुपये छत्तीस पैसे कमाऊँगा, यस, पर इसके लिए मुझे सेक्रीफाइस करना पड़ा नौ रुपये पच्चीस पैसे, क्योंकि एक शेयर, क्योंकि मैंने उन्नीस रुपये, सॉरी उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे छोड़ा ना यार, मैंने बेचा नहीं, तो मेरा तो उस शेयर पे उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे गया और उस पे मैं टू पॉइंट थ्री सिक्स कमाऊँगा, two point three six divided by nineteen point two five into hundred, इस हिसाब से देखो तो मुझे कमाई हो रही है ट्वेल्व पॉइंट टू सिक्स परसेंट की, और अगर मैं बेचता हूँ तो फोर्टीन, बेचो फिर तो ऐसा है तो बेचो बेचो बेचो, फोर्टीन परसेंट बहुत होता है भाई, ट्वेल्व पॉइंट टू सिक्स परसेंट इस, तो बोले आपको फोर्टीन परसेंट मिलने वाला है ना, तो प्लीज़ बेच दीजिए, इससे तो ज़्यादा ही मिलेगा। तो आप मर्जर वर्जर के चक्कर में मत पड़ो, शेयर का प्राइस बढ़ा है ना, अनाउंसमेंट के बेच कर निकलो, कोई मतलब नहीं मर्जर। पॉइंट नंबर सिक्स अच्छा है, प्लीज़ एक बार देख कर जाने के, ठीक है जी। सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेगी, यस क्वेश्चन नंबर फोर मैं करवाऊँगा ही नहीं, क्योंकि ये भी सुनो, लेकिन ये आरटीपी में डला है साहब, और कब की आरटीपी में डला हुआ था, मई 2021 की ओल्ड सिलेबस की। तो मेरा रिक्वेस्ट है आपसे, इसमें भी वही है मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो, और प्लीज इस क्वेश्चन को खुद से बना लो, इक्वेशन मैंने आपको पहले वाले क्वेश्चन में दे रखा, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये क्वेश्चन आपसे ना बने। ठीक है जी, ठीक है सर, चले आगे, ठीक है सर, चलते आगे।
ये क्वेश्चन मैं नहीं करूँगा, ये क्वेश्चन आप खुद से करोगे। Question number five, true cost of merger बोलते हैं, कॉस्ट ऑफ टेक ओवर नहीं, true cost of take over है। एग्जाम में आया है मई 2019 न्यू सिलेबस, और सुनो आठ नंबर का आया, ठीक है, ठीक है। चलो जी डिस्कशन हो जाए। Yes sir. Given is the following information, लिखना पड़ेगा लेकिन डे और नाइट, डे नाइट, ठीक है सर। चलो देखिए क्या क्या है। अर्निंग दे रखा पाँच करोड़, लैक्स में कर ले क्या, वो ज़्यादा इजी पड़ेगा सर। एक करोड़ में सौ लाख, पाँच सौ लाख, और यहाँ थ्री फिफ्टी लैक्स, ठीक है। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दस लाख, और यहाँ सात लाख। ईपीएस निकल सकता है कि बहुत आसानी से, पाँच सौ डिवाइडेड बाय टेन, फिफ्टी लैक्स, फिफ्टी लैक्स थोड़े नो गए, तीन सौ पचास डिवाइडेड बाय सेवन, ये भी फिफ्टी। क्या प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है? हाँ सर, बीस और पंद्रह। क्या एमपीएस निकल सकता है? Yes, fifty into fifty into twenty thousand और fifty into fifteen seven fifty. क्या मार्केट वैल्यू निकल सकता है फर्म की? Market value, number of share दस इंटू थाउजेंड, टेन थाउजेंड लैक्स, सात सौ पचास into seven, five two five zero lakhs, ठीक है। ये क्यों बनाया वो बाद में समझेंगे, पर ये इन्फॉर्मेशन देने में कुछ, अ, गलत नहीं है, दे दिया तो दे दिया, ठीक है। आगे बढ़े। प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है ट्वेंटी और फिफ्टीन, उसको मैंने यूज कर लिया ट्वेंटी और फिफ्टीन को। लिखा Day limited is consider taking over night, taking over Knight by paying fifty five crore, मतलब पाँच हजार पाँच सौ लैक्स। डे लिमिटेड खरीदना चाहता है नाइट लिमिटेड को, और कितना पे करना चाहता है, पाँच हजार पाँच सौ लाख का पेमेंट करना चाहता है। Considering that the market price of Knight limited reflect its true value.
बोला एक्चुअल में पाँच हज़ार पाँच सौ लाख है उसकी वैल्यू, ठीक है। It is considering both the following. अगर जो टेक ओवर कर रहा है उसका जो फंडिंग है वो कैश में हो रहा है या फिर किसमें हो रहा है, स्टॉक में हो रहा है, तो आपको निकालना cost of merger. Cost of merger नहीं, true cost of, cost of merger की बात करूँ मैं तो भाई मैं पेमेंट कितना कर रहा हूँ, मैं पेमेंट कर रहा हूँ पाँच हजार पाँच सौ लाख, पाँच हजार पाँच सौ लाख का पेमेंट कर रहा हूँ। किसको खरीद रहा हूँ मैं? नाइट लिमिटेड को खरीद रहा हूँ, ठीक है। अब यार नाइट लिमिटेड को जो फायदा होगा, मेरी बात मेरी अब अब इंपॉर्टेंट है, मैं जो बोलने जा रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है। नाइट लिमिटेड को जो फायदा होगा वही तो एक के लिए कॉस्ट हो जाएगा, एक के लिए जो गेन है वो दूसरे के लिए कॉस्ट ऑफ मर्जर होगा। जरा इसकी बात करो, आप एनपीवी बोल दो चल जाएगा। जो नाइट लिमिटेड है उसकी, उस कंपनी की वैल्यू कितनी है, पाँच हजार दो सौ पचास लैक्स, लैक्स में कर लो, करोड़ में कर लो, 52.5 करोड़। पर नाइट लिमिटेड को वैल्यू है 52.5 करोड़, पर मिल कितना रहा है, उसको मिल रहा है 55 करोड़। वाओ, लॉटरी लग गई, उसको फायदा कितने का, 2.5 करोड़। तो एक नाइट लिमिटेड के लिए जो फायदा है वही डे लिमिटेड के लिए कॉस्ट, मर्जर का कॉस्ट। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि उसको मर्ज कर ली, ट्रू कॉस्ट का मतलब एक्स्ट्रा जो पेमेंट हो रहा है। फायदा कितना 2.5 करोड़, तो इसके लिए कॉस्ट कितना 2.5 करोड़। तो पहले पॉइंट में तो दिक्कत है ही नहीं है साहब, पॉइंट नंबर वन में कोई समस्या नहीं, पॉइंट नंबर वन में दिख गया ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर, ठीक है। समस्या जो है ना वो पॉइंट नंबर टू में है, ठीक से समझना। अब अब इंपॉर्टेंट है, बोले आप कैश में पेमेंट नहीं करना, आपको शेयर्स में पेमेंट करना है। अब समझना, अब मैं जो बोलने जा रहा हूँ, ये लो जी, मैं कौन हूँ सर? आप हो डे लिमिटेड, और ये क्या है, मेरी कंपनी का शेयर है। इसकी डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से प्राइस कितनी, मेरी कंपनी मतलब मैं डे लिमिटेड हूँ, इसी को मैं देने वाला हूँ सामने वाले को, और मेरी कंपनी का डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से एक हजार रुपए प्राइस है। Demand and supply true value कितनी है इसकी ये मुझे नहीं मालूम, एक्चुअल इंट्रिंसिक वैल्यू ये मुझे नहीं मालूम, पर डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से आज इसका प्राइस कितना, एक हजार रुपए, ठीक ठीक। अब सामने वाली कंपनी को देना कितना है, 55 करोड़। सामने वाली कंपनी बोलती है 55 करोड़। मैंने कहा मैं आपको कैश ना दूँ के देकर शेयर दे दूँ तो कोई दिक्कत नहीं? बोले कोई दिक्कत नहीं, आप शेयर दीजिए, हमें कैश में नहीं चाहिए, हमें शेयर्स में चाहिए। मैंने कहा ठीक है, तो मुझे देना है पचपन सौ लाख रुपए, डिवाइडेड बाय एक शेयर है मेरा एक हज़ार का, तो मैं फाइव पॉइंट फाइव लैक्स आपको शेयर इश्यू कर दूं तो चलेगा ना? बोले चलेगा, मैंने दे दिया। अब, अब मैं जो बोलने जा रहा हूं, मैंने दे दिया, कितने में शेयर दे दिया? एक हज़ार के हिसाब से दे दिया। ये इसकी रियल वर्थ नहीं है, रियल वर्थ हम निकाल लेंगे। इसकी डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से प्राइस कितनी है? एक हज़ार। और ये मैंने दिया और ये मिल गया, किसको मिले शेयर्स? सर ये शेयर मिले नाइट लिमिटेड को मिले। ये शेयर किसको मिले? नाइट लिमिटेड को। अब नाइट लिमिटेड सोचता है यार एक्चुअल में इसकी जो वैल्यू है ना वो एक हज़ार है ही नहीं, इसकी वैल्यू तो ग्यारह सौ रुपए है। सर ये ग्यारह सौ आया किधर से? मन से बोल रहा हूं ना, सुनने की कोशिश तो करो एक बार। इसकी वैल्यू एक हज़ार नहीं है, वो तो पागल है। कौन पागल है भाई? डे लिमिटेड पागल है। इसकी डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से तो ठीक है एक हज़ार वैल्यू है एमपीएस, पर इसकी वैल्यू एक हज़ार नहीं है, ग्यारह सौ है। तो हमको तो फायदा हो गया, एक हज़ार रुपए ग्यारह सौ का शेयर भैया हजार रुपए में दे दिया, तो हमें फायदा है कितने का? सौ का। सर वो इलेवन हंड्रेड निकलेगा कैसे, वो मैं निकाल दूंगा। और जो इन्हें फायदा है वो डे लिमिटेड के लिए कॉस्ट। तो एक शेयर पे कॉस्ट ऑफ मर्जर कितना है? सौ। मल्टीप्लाई किससे कर देना, जितने शेयर इश्यू कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है ना? It means मुझे एक हजार का शेयर है मार्केट पर, एक हजार के हिसाब से दे दिया, मुझे इसकी ट्रू वैल्यू निकालनी पड़ेगी। पोस्ट मर्जर एमपीएस बोलूंगा तो भी चलेगा, ट्रू वैल्यू, और इसकी वैल्यू निकल गई तो बात बन जाएगी। ठीक है, हाँ बोलो, हाँ। एक हजार से ज्यादा निकली तो कॉस्ट ऑफ मर्जर, मुझे फायदा, मुझे उसके एंगल से बताना कि ये शेयर की वैल्यू कितनी है, एक हज़ार से ज़्यादा होना चाहिए। तेरह सौ रुपये है इसकी एक्चुअल वैल्यू, तो मुझे तीन सौ का फायदा एक शेयर पे, तो इसके लिए कॉस्ट ऑफ मर्जर कितना आएगा? थ्री हंड्रेड। तो सर शेयर की वैल्यू निकालोगे कैसे? सिंपल है, इसका मार्केट वैल्यू कितना है? टेन थाउजेंड, इसका कितना है? फाइव, इन दोनों को मर्ज करो, कंबाइन वैल्यू कर दो, यहाँ जगह नहीं, इधर लिख लो। तो सर दस और पाँच हज़ार दो सौ पचास, तो पंद्रह हज़ार दो सौ पचास, पंद्रह हज़ार दो सौ पचास लाख डिवाइडेड बाय पंद्रह हज़ार दो सौ पचास लाख क्या निकला? वैल्यू ऑफ फर्म, कौन सी कंपनी का वैल्यू? डे लिमिटेड का प्लस नाइट, दोनों का मिलाकर वैल्यू कितना हो गया? पंद्रह हज़ार दो सौ पचास। मैं पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालने की कोशिश कर रहा हूं सर। और नंबर ऑफ शेयर्स, हम कितने शेयर इश्यू कर रहे हैं? पांच लाख पचास हजार, और हमारे पास पहले से नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? किधर गया भाई नंबर ऑफ शेयर? दस लाख, तो दस और पाँच पंद्रह लाख पचास हजार से डिवाइड करेंगे तो शेयर की वैल्यू निकल जाएगी। पंद्रह हजार दो सौ पचास divided by fifteen point five zero, तो शेयर की वैल्यू आई है nine eighty three point eight seven.
हाँ हमने कहा चलो भाई कहाँ गया नाइट लिमिटेड, बहुत खुश था, हजार का दे दिया शेयर, हजार का, जबकि इसकी एक्चुअल वैल्यू 1100 है, तो मुझे तो 100 का फायदा भाई, 1100 है ही नहीं है, इसकी एक्चुअल वैल्यू है nine eighty three point seven eight seven post merger, तो आपको कोई फायदा नहीं है, आपको तो लॉस हो रहा है। नाइट लिमिटेड के शेयर होल्डर आपको लॉस है, और एक शेयर पे कितने का लॉस है दिख रहा है आपको, nine eighty three point eight seven minus thousand into number of shares कितना है, नंबर ऑफ शेयर्स सामने वाली कंपनी के 5.5, तो ये है, ये this is cost of merger नहीं, ये तो गेन हो गया यार। किसको गेन हो गया, ये तो डे लिमिटेड को फायदा हो गया। एक हजार रुपए शेयर कितने का है, 983, और उसको 1000 में चिपका दिया है, इनको तो गेन हो गया। This is cost of merger नहीं आएगा। कितने का गेन हुआ जरा देख लेते हैं, minus thousand into five point five, lakhs में डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर दूं, करोड़ में आ गया point eight eight seven C R का फायदा। This is cost of merger नहीं निकलेगा, अब निकलेगा गेन ऑफ मर्जर। तरीका दूसरा था, बाकी अल्टीमेटली काम वही है। ये निकला, अच्छा इन्होंने दूसरे तरीके से करा, कोई फर्क नहीं पड़ा सर। यहाँ आ गया पॉइंट एट नाइन थ्री और आपका आंसर आ रहा है point eight eight seven, but इन्होंने राउंडेड ऑफ कर रखा ना इसी वजह से। अगर आप इसको राउंड ऑफ नहीं करो और सीधा यहाँ लिखो तो आंसर उतना ही आएगा। 5.5 डिवाइडेड बाय 15.5, तो ये आ गया इंटू 152.50, तो ये आ गया माइनस फिफ्टी फाइव, तो पॉइंट एट एट सेवन उतना ही आएगा, ठीक है। देखो सर ये वाला कॉन्सेप्ट समझाओ ना, ये इन्होंने मर्ज फर्म का वैल्यू निकाला है, फिर उसका प्रपोर्शन निकाला, मैं वैसे भी समझा सकता हूँ, पर बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और इतना टाइम हमारे पास है नहीं। कॉस्ट ऑफ मर्जर अगर मैं कैश डील की बात करूं तो मैं समझाता हूं, स्टॉक डील की बात करूं तो सीधी सी बात है, शेयर का मर्जर से पहले कितने में मैंने जो शेयर इश्यू किया और उसकी मर्जर के बाद एक्चुअल में वैल्यू कितना, दोनों का डिफरेंस। अगर सामने वाले के लिए फ़ायदा है तो मेरे लिए कॉस्ट हो गया, ठीक है, ठीक है सर। तो बस यही पांच क्वेश्चन थे जो मुझे करवाना था। कोई डाउट्स है तो बोलना। ये क्वेश्चन सर इसको भी डिटेल में समझाओ, तो यार अब टाइम ही नहीं बचा दिसंबर अटेम्प्ट वालों के लिए, पर खैर समझ में आ गया होगा, करने लायक तो हो गए हो आप। अभी क्या करना है, आज की क्लास में मैं Test Paper डाल रहा हूँ, वो Test Paper करोगे डेरिवेटिव का, मैं जानता हूँ आज दिवाली है तो आज तो नहीं कर पाओगे, कल ज़रूर कर लेना। डेरिवेटिव का क्वेश्चन पेपर है, बना लीजिएगा। डाउट्स आएगा तो डिस्कस करना, चैनल मेरा जो टेलीग्राम चैनल है उस पर डिस्कशन कर सकते हो, पर Test Paper ज़रूर देना। दूसरा मर्जर हो गया आज ही के दिन, फिर से मैं अभी ऐसा नहीं कि मेरा क्लास अभी मैं ओवर कर रहा हूँ, लेकिन एक दो घंटे बाद फिर अपलोड करूँगा। और मैं अपलोड क्या करूँगा इस बार, मैं अपलोड करने वाला हूँ। रिस्क मैनेजमेंट में दो क्वेश्चन है, वो भी आज ही अपलोड कर देता हूँ। थोड़ी मेहनत लगेगी, चल जाएगा। और आज ही और रिकॉर्डिंग करके कम से कम आने, कल के लिए आपके लिए दो चैप्टर तैयार कर देता हूँ, ठीक है? तो फिर एक आध चैप्टर बचेगा, वो बाद में भी देख सकते हैं एक दो दिन बाद। ठीक है जी एमटीपी भी बचा हुआ वो भी करना है। अब तो रेगुलर मुझे आपके साथ लगना पड़ेगा, तभी होगा। तो thank you so much doubts होगा तो पक्का पूछिएगा। बाय बाय मिलते हैं दो घंटे बाद।